दोस्तों, जब भी आईपीएस ज्वाइन करने की बात आती है तो जो लोग तैयारी कर रहे होते हैं उनको बड़ा जोश होता है कि यार आईपीएस बन जाएंगे तो बड़े सारे पर्क्स एंड प्रिविलेजेस मिलेंगे। उन पर्क्स एंड प्रिविलेजेस में एक चीज होती है नौकर मिलना, जिनको कभी-कभी Orderlies भी बोला जाता है। जब आईपीएस की ट्रेनिंग अकेडमी में पहुंचते हैं ना नए आईपीएस कैडेट्स, उनके दिमाग में यही रहता है कि हाँ भाई एक दो प्रमोशन हो जाएंगे तो हमें ऑर्डरली मिल जाएंगे। ये जो ऑर्डरली होते हैं ना, ये पुलिस के ही एम्प्लॉयज होते हैं। नॉर्मल कर इनकी ड्रेस ऐसी होती है, इनका खाकी ट्राउजर होता है और ऊपर एक सफेद रंग की टी शर्ट पहनते हैं। अब बेसिकली ये हैं पुलिस के एम्प्लॉयज। इनका काम ये है कि ये पुलिस की सेवा में रहेंगे, जिस भी थाने के साथ अटैच्ड है वहां पे रहेंगे और पुलिस ड्यूटीज में अपना रोल प्ले करेंगे। बट एक्चुअली में इस प्रकार के Orderlies को जो Senior IPS Officers हैं, एसपी हो गया, डीएसपी हो गया, खैर डीएसपी तो एंट्री लेवल हो गया, superintendent of police and above, इनके घरों में ये लोग गार्डन में भाई घास के पत्ते काटते नजर आ जाएंगे, घास छीलते नजर आ जाएंगे, कुछ कुछ केसेस में बर्तन साफ करते हुए नजर आ जाएंगे, खाना बनाते हुए नजर आ जाएंगे, गैस का सिलेंडर घर पे पहुंचाना है तो उसके लिए नजर आ जाएंगे, कभी-कभी झाड़ू पोछा। अब देखिए ऐसे बोलना नहीं चाहिए, बट एक्चुअली में इस प्रकार की चीजों के लिए इन Orderlies का इस्तेमाल किया जा रहा है। और मैं बता दूं, ये जो ऑर्डरली शब्द है ना, ये आर्म्ड फोर्सेस के रिस्पेक्ट में इस्तेमाल किया जाता है। आर्म्ड फोर्सेस में भी एक ऐसी प्रैक्टिस एग्जिस्ट करती है। आर्म्ड फोर्सेस में भी अगर आप देखोगे तो जो सीनियर ऑफिसर है, जैसे कि फॉर एग्जांपल एनडीओ से जो डायरेक्ट रिक्रूटेड ऑफिसर जाएगा तो जो नीचे का जवान है, नीचे के जवान उसके लिए काम करेगा, तो आर्म्ड फोर्सेस की शर्ट वगैरह साफ कर देगा, उसके जूते पॉलिश कर देगा, तो इनको आप Orderlies बोलते हो। ऑर्डरली क्यों नाम दिया गया? क्योंकि भाई सीनियर ऑफिसर का काम करो। बट देखिए टेक्निकली सीनियर ऑफिसर ऑथेंटिकेटेड नहीं है ये सब चीजें कराने के लिए, ये तो कॉलोनियल प्रैक्टिसेस हैं कि हाँ भाई अंग्रेज जिस समय पे यहाँ पे थे उस समय पे जो हायर लेवल के जवान थे या ऑफिसर थे वो काम करवाया करते थे। अब ऐसी कोई प्रैक्टिस नहीं है। अब ये लोग पुलिस की सर्विसेज में डिप्लॉयड है, इनको पुलिस की सर्विसेज में इस्तेमाल करना है, लेकिन इनको senior IPS officer orderly literally एक Servants की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस चीज को खत्म करने के लिए बीड़ा उठाया है मद्रास हाईकोर्ट। मद्रास हाईकोर्ट ने सुओ मोटो कॉग्निजेंस लिया है इस केस का। सुओ मोटो कॉग्निजेंस मतलब अपने आप से मद्रास हाईकोर्ट ने ये केस अपनी तरफ से। वैसे तो मैं बता दूं ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है ये मद्रास हाईकोर्ट के कंटेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं, बट ये Orderlies की problem all over the country exist करती है। हमारे देश में एक भी ऐसा राज्य नहीं है जहां के Senior IPS अधिकारी ऑर्डरली का इस्तेमाल ना कर रहे हो, ठीक है ना। ऑफिशियली सब बोलते हैं कि भाई हम घर में कोई ऑर्डरली नहीं रखते। हाँ, हर जगह पे कोई मीनियल काम कराया जाए जरूरी नहीं है, ये सब बहुत नॉर्मल है कि एक जूनियर लेवल का पुलिस ऑफिसर है वो गैस का सिलेंडर जाके डिलीवर करवाया घर पे, या बिजली का बिल, आज तक तो खैर ऑनलाइन भर जाते हैं बिजली के बिल, मतलब इस प्रकार के छोटे मोटे काम, सब्जी वगैरह ले आना। आप किसी बड़े शहर में रहते हो तो, तो स्विगी इंस्टामार्ट से आ जाती है।
तो कुल मिला के छोटे मोटे कामों के लिए इन Orderlies का, जो कि खुद पुलिस के एम्प्लॉय से इस्तेमाल किया जाता है, तो इसको स्लेवरी सिस्टम यहाँ पे बोला है मद्रास हाई कोर्ट ने, और मद्रास हाई कोर्ट ने बोला ये बंद होना चाहिए। इनफैक्ट मद्रास हाई कोर्ट की जो जज हैं जस्टिस एस एम सुब्रमण्यम साहब, उन्होंने मद्रास के तमिलनाडु के स्टेट होम सेक्रेटरी को लिख के बोला कि भैया ये जो ऑर्डरली की प्रैक्टिस है ना, ये तुरंत बंद हो जानी चाहिए। 18 अगस्त को इस केस की हियरिंग है। वैसे तो मैं आपको बता दूं 1979 में ऑफिशियली इस ऑर्डरली के सिस्टम को बंद कर दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी जो सर्विंग, सर्विंग Senior police अधिकारी हैं, इनफैक्ट कुछ रिटायर्ड Senior police अधिकारी जिनकी अभी भी पुलिस डिपार्टमेंट में धाक है, उन्होंने Orderlies अपने पास रिटेन कर लिए हैं। ये पुलिस पर्सनल जाके लोगों के घर में काम करते हैं, और ऐसा नहीं है कि जो Junior staff है ये अपने मन के अगेंस्ट जाके वो काम कर रहा है। बहुत सारे केसेस में इन स्टाफ को भी आदत पड़ चुकी है, वो भी पुलिस ड्यूटी के ऊपर जाना नहीं चाहते। कौन जाएगा लाशों की शिनाख्त करने, छोटा मोटा काम करके थोड़े बहुत पैसे बन जाते हैं, थोड़ा बहुत ओवर टाइम का पैसा बन जाता है। ओवरऑल बड़े साहब से बनी रहती तो कल की डेट में बड़े साहब कहीं पोस्टिंग करवा देंगे, छोटे बेटे की नौकरियाँ लगवा देंगे। तो बहुत सारी अलग अलग वजहें हैं जो लोअर लंग में पुलिस स्टाफ है उसका ये काम करने के लिए। लेकिन देखिए काम तो गलत है ना, ऑर्डरली सिस्टम ऑफिशियली एग्जिस्ट नहीं करता। अगर आप आईपीएस हो तो आप माई बाप नहीं हो किसी के कि नीचे Servants हायर करके रखोगे, भले ही ये लोग आपसे ओहदे में छोटे हैं बट हैं पुलिस वाले, और इनको पुलिस वालों का काम देना है, ना कि आपका पर्सनल काम, ठीक है ना। ऑर्डरली की प्रैक्टिस ना केवल पुलिस में, आर्म्ड फोर्सेस में, आपका सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस में, बटालियन में, हर जगह पे डिप्लॉय करी गई है। और उसमें कभी-कभी होता क्या है कि जब इन Orderlies को पर्सनल काम दिए जाते हैं इन ऑफिसर्स के, जैसे कि किसी ऑफिसर साहब की वाइफ को शॉपिंग पे जाना है, तो ऑफिसर साहब के पास टाइम नहीं है तो गाड़ी लेके Junior staff को भेज दिया, बोला कि जाइए भाई वाइफ को शॉपिंग करा के ले आओ, मार्केट घुमाओ। अब वो पुलिस वाला है यार, वो जाके वाइफ को शॉपिंग करवा रहा है, तो ये उसका काम नहीं है, ठीक है। तो इस कंटेक्स्ट में पर्सनल यूज के लिए अगर आप चीजें इस्तेमाल करेंगे तो वो गलत है। मद्रास हाई कोर्ट ने इसका सुमोटो कॉग्निजेंस लिया। इस कंटेक्स्ट में मैं आपको देखूँ तो हाई कोर्ट ने, मद्रास हाई कोर्ट ने 2018 में भी मुद्दा उठाया था। उस समय के तमिलनाडु के जो डीजीपी थे ना, उन्होंने ओवरऑल सारे Senior police officers को बोला था कि भाई कोई भी पुलिस कांस्टेबल, कोई भी हेड कांस्टेबल या कोई भी ओहदे का स्टाफ अगर ऑर्डरली की तरह काम कर रहा है तो उसको बंद करो, उससे बोलो कि पुलिस ड्यूटी करो, ऑर्डरली वाला सिस्टम बंद। इसके लिए पहले भी बहुत बार मेमोरेंडम्स इशू कर चुके हैं, बहुत बार ऑफिशियल वार्निंग इशू की जा चुकी है, लेकिन अभी भी ऑर्डरली सिस्टम एग्जिस्ट करता है। और बहुत सारे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट ने इस चीज के ऊपर ध्यान भी लेके आए। ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट का बोलना है कि जो पुलिस वाले हैं इनको Servants इंगेज करने के लिए पैसा मिलता तो है, दस हजार रुपए का महीने का अलाउंस है अपने घर पे Servants रखने के लिए, लेकिन अब आप समझो तीन चार पुलिस वाले अगर आपके घर पे आके आपका पर्सनल काम कर रहे हैं, अगर यही तीन चार लोगों को मार्केट से हायर करोगे इसी एफिशिएंसी से काम करने के लिए सरसर करके, तो जेब से दस हजार रुपए नहीं पचास साठ हजार रुपए निकल जाएँगे।
तो ऑब्वियस सी बात है, जो दस हजार रुपए का अलाउंस है ये उस लेवल की लेवरेज या वीआईपी फीलिंग नहीं दे सकता। इसलिए यहाँ पे जो इनकम्बेंट पुलिस कांस्टेबल्स है, हेड कांस्टेबल्स हैं या जो बाकी Junior staff है, उनको यहाँ पे ऑर्डरली की तरह इस्तेमाल किया जाता है। And this is basically a violation of prevention of corruption act 1988। Human rights activist के हिसाब से प्रिवेंशन ऑफ करप्शन act 1988 के सेक्शन 13 के हिसाब से अगर कोई senior IPS officer, senior police officer अपने घर में ऑर्डरली रखता है तो this is not allowed. आप पब्लिक की प्रॉपर्टी, सरकार की प्रॉपर्टी को अपने फायदे के लिए, अपने पर्सनल पर्पस के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो फाइनली यहां पे मद्रास हाईकोर्ट इस चीज का कॉग्निजेंस ले रहा है। इस प्रकार से देश के और राज्यों में भी ये ऑर्डरली का मुद्दा पहले भी उठा है, आगे भी उठेगा। और देखिए, जो लोग आईपीएस की तैयारी करते हैं और सोचते हैं कि हाँ भाई आईपीएस बन जाएंगे तो चार नौकर मिलेंगे, दस गाड़ियां मिलेंगी, वो जो नौकर मिलने वाला काम होता है ना, वो ये ऑर्डरली वाला होता है। टेक्निकली आपको बस Servants मिलेगा दस हजार रुपये प्रति महीने का, वो भी आपके रैंक पे डिपेंड करेगा। और दस हजार रुपये प्रति महीने में आज की डेट में कुछ भी नहीं मिलता, ये आप सब जानते हो, ठीक है ना। तो सरकारी भत्ता इतना ही है आपके Servants इंगेज करने का, वो भी जब आप senior IPS हो, एंट्री लेवल पे वो भी नहीं मिलता। तो इस कंटेक्स्ट में जो ये सोच के जा रहा हो आईपीएस के अंदर कि वहां बहुत सारे नौकर मिलेंगे, जब तक आप पहुंचोगे तब तक ये प्रथा पूरी खत्म हो चुकी होगी। और खत्म होनी भी चाहिए यार, ये पुलिस वाले हैं, तुमने उनको अपने घर पे लगा रखा है छोटे मोटे काम करने के लिए, इसके लिए थोड़ी ना उनको एंगेज किया गया है। एक प्रॉपर वेल ट्रेंड, एक कांस्टेबल की भर्ती भी होती है तो उसको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है, उसको ट्रेनिंग ऑफिस के काम के लिए दी गई, पुलिस डिपार्टमेंट के काम के लिए दी गई, क्राइम को रोकने के लिए दी गई, ना कि तुम्हारे घर की घास काटने के लिए। तो इस कंटेक्स्ट में आप अपने व्यू पॉइंट देके जाइएगा। इस प्रकार की ऑर्डरली की प्रथा बिल्कुल बंद होनी चाहिए, ये एक कॉलोनियल लेगेसी है। हाँ, जो आईपीएस बनेंगे उनको थोड़ा लॉन्ग टर्म में नुकसान जरूर हो जाएगा, बट ओवरऑल एक प्रोग्रेसिव स्टेप है, देश प्रोग्रेस कर रहा है, डेमोक्रेसी नेशन बन रहा है। तो आप भी, और थोड़ा बहुत काम के लिए आप इतना पैसा तो होगा ही कि आप नौकर हायर कर सकते हो, Orderlies और पुलिस स्टाफ से अपने घर का काम कराना वो ठीक नहीं है। तो एक छोटा सा डिस्कशन था जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया। I hope आपको पसंद आया। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोग लेक्चर को शेयर करें। Have a great day, good bye. Overall video को लाइक और शेयर करके जाना, सुपर thanks का ऑप्शन हो सके तो दबा।